Hello guys, welcome back to our channel Learn With Payal. तो गाइस आज की जो वीडियो रहेगी वो हमारी किस चीज़ के ऊपर रहेगी वो आपको थंबनेल से ही पता चल गया होगा। यहाँ हम देखेंगे कि हमें नवंबर 22 में पेपर 6D Economic Law को किस तरीके से प्रिपेयर करना है। ठीक है, प्रिपरेशन से रिलेटेड पहले भी वीडियो डाली है, लेकिन अब ये वीडियो डालना इसलिए इंपॉर्टेंट हो गया है क्योंकि जो अभी रिसेंट में पेपर गए हैं मई 22 का, उसमें क्या है हमारा पेपर 6D थोड़ा टफ आया था। टफ क्या आया था, मेनली लेंथी पेपर आया था। तो इसी वजह से कुछ लोग डाउट में हैं कि आगे हमें Economic laws ऑप्ट करना चाहिए या नहीं, क्यों आगे भी ये ऐसे ही हो सकता है। ठीक है, तो मैं आपको रीजंस बताऊंगी कि आपको Economic Law still better option है या नहीं। पहले तो आपको ये जानना जरूरी है कि ये आगे चलकर भी बेटर ऑप्शन रहेगा या नहीं रहेगा, अगर रहेगा तो क्यों रहेगा। ठीक है, तो वो हम आगे इस वीडियो में डिटेल जानेंगे। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं एक चीज बोलूंगी, Economic Law से रिलेटेड आपको जितने भी डाउट्स हैं आप बस लास्ट तक इस वीडियो में मेरे साथ जुड़े रहिए, आपके सारे डाउट सॉल्व हो जाएंगे। जो भी मेनली लोगों को कंफ्यूजन होता है वो सारे डाउट्स मैं यहाँ पर कवर करने की कोशिश करूंगी। ठीक है, तो हम सबसे पहले हम देख लेते हैं is Economic Law still better option. तो मैं इसका जवाब दूंगी यस। क्या मई 22 एग्जाम के बाद भी ये स्टिल बेटर ऑप्शन है? तो yes, also a good subject now because there are so many of reason behind it. देख लेते हैं क्या क्या रीजन है। सबसे पहले मैं बोलना चाहूंगी ये subject still a scoring subject. Scoring subject क्यों बोला है मैंने, क्योंकि जो आपको पता है 5 केस स्टडीज आती हैं जिसमें से हमें 4 करनी होती है, चारों में हमारे 10-10 मार्क्स के एमसीक्यू होते हैं। तो इस तरीके से आपके 40 मार्क्स के एमसीक्यू हो जाते हैं। क्योंकि एमसीक्यूज जो होते हैं ना, question are mostly straight forward. आप यकीन नहीं करोगे एमसीक्यूज के आप आंसर्स देखोगे ना, एमसीक्यू आप प्रैक्टिस करोगे ना, तो एमसीक्यू में आपको केस स्टडी जो ऊपर लिखी हुई है ना वो तक पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप सीधे आंसर कर सकते हो अगर आपने स्टडी मटेरियल अच्छे से किया है। मैं बार बार इस वीडियो में एक ही चीज बोलूंगी, study material, study material and study material. Economic Law करना है ना तो बस स्टडी मटेरियल और इंडेक्स पे कमांड होनी चाहिए। ठीक है, तो स्कोरिंग इसलिए है क्योंकि इसमें एमसीक्यू क्वेश्चन जो है वो स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछे जाते हैं। देखो आप मई 22 का आप पेपर सॉल्यूशन देखोगे तो आपको लगेगा कि कहाँ स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, मतलब लगेगा टफ है। ठीक है, लेकिन मैंने मई 22 के जो हमारे एमसीक्यू क्वेश्चन है उनकी सॉल्यूशन वीडियो डाली है, आप उस वीडियो को देखना, उसमें मैंने साथ साथ स्टडी मटेरियल से स्क्रीनशॉट अटैच किए हैं। ठीक है, कि स्टडी मटेरियल में वो कौन से पेज नंबर पे है वो सब मैंने स्क्रीनशॉट उसमें अटैच किए हुए हैं, तो आपको पता चलेगा, आपको कॉन्फिडेंस आएगा कि हमारा सब कुछ मोस्टली, मोस्टली आप कह सकते हो कि आपको स्टडी मटेरियल से ही देखने को मिलता है। तो इसीलिए स्कोरिंग है ये सब्जेक्ट, अभी भी स्कोरिंग है, चाहे पेपर देखो अभी का इस बार का भी टफ आया, लेकिन एमसीक्यू आपको स्टडी मटेरियल से देखने को मिल गए। ठीक है, आपको इसके बाद मैं दूसरा रीजन बताती हूँ कि यहाँ पर हमारा लिमिटेड सिलेबस है।
लिमिटेड सिलेबस का मतलब है यहाँ पर हमारे टोटल सेवन चैप्टर्स हैं, जिसमें से फोर चैप्टर्स जो हैं वो आपके सेम paper 4 से उठा। paper 4 में जो आपकी लॉ है, या तो आप पढ़ चुके होंगे या साथ में पढ़ रहे होंगे, ठीक है, तो लॉ का आपको आइडिया होगा। तो फोर चैप्टर्स जो है टोटल सीधे उठाकर हमने लॉ से लिए हुए हैं सेवन चैप्टर्स में से, ठीक है। अभी इसमें से सरफेसी एक्ट जिन्होंने नहीं पढ़ा है तो उनके लिए हो जाएंगे तीन चैप्टर, ठीक है। तो कॉमन चैप्टर आपको तीन से चार चैप्टर आपके paper 4 से है। तो इसी तरीके से अगर आपको फिर जो पढ़ने के लिए बच जाते हैं ना, वो पता है कौन से बचते हैं, बेनामी, रेरा और द कंपटीशन एक्ट, और तीनों ही छोटे चैप्टर हैं, ठीक है। तो आपके लिए इजी हो जाएगा अगर आप इस सब्जेक्ट को ऑप्ट करते हैं तो। नेक्स्ट रीजन रहेगा हमारे पास, इसको लेस टाइम चाहिए टू कंप्लीट। आप कम टाइम में सब्जेक्ट को कंप्लीट कर सकते हो। अब ये कम टाइम वाले ना स्टूडेंट्स इस चीज में अच्छे से दिमाग खोल के सुन लो, आप इसे दो या तीन दिन या फिर पेपर वाले दिन में पढ़ने की गलती करते हो, फिर आप बोलते हो पेपर टफ आया या फिर हमसे नहीं हो पाया, ठीक है। तो इसके पीछे रीजन यही है, आपको कम से कम पंद्रह से सोलह दिन इसमें लगाने हैं, क्योंकि सिर्फ स्टडी मटेरियल नहीं है, बहुत चीज है। स्टडी मटेरियल है आपके पास, इसमें केस लॉज है, केस स्टडी डाइजेस्ट भी आपको प्रैक्टिस करना चाहिए, ठीक है, कई चीजें। तो इसीलिए आपको इसको अप्रॉक्स फिफ्टीन टू सिक्सटीन डेज देने हैं। आगे मैं ये भी बताऊंगी पंद्रह से सोलह दिन में आप इसको कैसे कैसे कवर करोगे, ठीक है। तो ये फिर भी लेस टाइम है, क्योंकि आप किसी भी सब्जेक्ट को उठा के देख लीजिए, इसमें जो पंद्रह सोलह दिन वो जो मैंने बोले ना, इसमें मैं तीन रिवीजन आपके कवर कर रही हूँ, सिर्फ वन टाइम स्टडी के लिए नहीं बोल रही हूँ, तीन रिवीजन इसके अंदर कवर हो जाएंगे। बाकी और सेवन सब्जेक्ट्स को उठाकर देख लीजिए, कोई भी ऐसा सब्जेक्ट नहीं है जो इतने कम टाइम में कवर हो सके, ठीक है। तो इसीलिए क्या है, ये लेस टाइम है टू कंप्लीट, कंप्लीट करने में इसको कम टाइम लगेगा। फिर कंटेंट अब freely available is the main thing. आप देखोगे हमारे cafinal में फीस जो होती है सब्जेक्ट्स को पढ़ने की वो बहुत ज्यादा होती है, मतलब पंद्रह से बीस हजार के आसपास आप मान के चलिए एक एक सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए। और ये भी अपने आप में एक सब्जेक्ट है जिसका कंटेंट जो आपको यूट्यूब पर फ्री मिल जाएगा, ठीक है। पूरा स्टडी मटेरियल मैंने अपने चैनल पर डाला है, channel name is Learn With Payal, ठीक है। तो आपको क्या है, यहाँ पर सारा स्टडी मटेरियल कंटेंट मिल जाएगा, प्रिपरेशन वीडियो मिल जाएंगी कि कैसे आपको index प्रिपेयर करना है, कैसे आपको वन पॉइंट फाइव डेज में किस तरीके से प्रिपरेशन करनी है, क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, सब कुछ इस चैनल पर आपको मिल जाएगा। और अब मैं केस लॉज के भी रिवीजन लेक्चर स्टार्ट कर रही हूँ, मैं उसको कम टाइम में पूरा पूरा कवर कराऊंगी आपको, ठीक है। तो इसीलिए क्या है, आपको कंटेंट जो है वो फ्रीली अवेलेबल हो जाएगा। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है आपको ये सोचने का कि Economic law आपको लेनी चाहिए, ठीक है। तो ये मेरी तरफ से रीजंस थे, बाकी आपकी अपनी पर्सनल चॉइस हो सकती है, डेफिनेटली होनी चाहिए। आपको गाइस जो ठीक लगता है वो लीजिए, ठीक है। मैं फिर से अगर आपको इन सब, अ, रीजंस को अगर मैं साइड में रख दूं और आपको फिर से एक आइडिया दूं कि आपको कौन सा, अ, सब्जेक्ट आपको ऑप्ट करना चाहिए, तो मैं यहाँ पर फिर से वही चीज बोलूंगी। आपके पास तीन चीजें होती हैं दिमाग लगाने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बोलूंगी या तो paper 6d ले लो, जिसके पीछे मैंने ये नीचे रीजंस बता दिए, या फिर आप इंटरनेशनल टैक्सेशन ले लीजिए, इसके पीछे रीजन है कि आपको नेक्स्ट पेपर जो है वो आपका डीटी का रहेगा, तो उसमें काफी हेल्प हो जाएगी अगर दोनों सब्जेक्ट को एक साथ पढ़ोगे तो मोस्ट ऑफ द थिंग्स आपकी कवर हो जाती हैं, आपको पेपर डीटी के अंदर पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो वो चीज हेल्पफुल हो जाएगी, ठीक है।
तो और तीसरा आपके पास ऑप्शन है कि आपका जो इंटरेस्ट जहाँ पर है, ठीक है, आपका इंटरेस्ट जिस सब्जेक्ट में है फिर आप उसमें जाइए, ठीक है। आर एम हो गया या फिर और भी जो भी इलेक्टिव्स है, आप जहाँ पर भी आपका इंटरेस्ट आता है तो आप वहां पर जाइए, ठीक। तो गाइज ये तीन चीजें होती हैं जिनसे हमें डिसाइड करते हैं कि कौन सा सब्जेक्ट हमें ऑप्ट करना चाहिए, ठीक है। 6D का मैं आपको डिटेल में रीजन भी बता चुकी हूँ, ठीक है। और मई 22 एग्जाम के बाद फिर भी ये अच्छा है क्योंकि ये स्कोरिंग रहेगा, सिलेबस कम है, लेस टाइम में कवर हो जाता है, फ्रीली अवेलेबल होते हैं कंटेंट। और जो लोग अगर अच्छे से टाइम दें, अच्छे से टाइम का मतलब है 15 से 16 दिन लगाए ना, उनको हार्ड नहीं लगेगा। गाइस आप यकीन नहीं करोगे, मेरे पास इतने सारे कमेंट्स है कि Economic laws का पेपर काफी अच्छा गया है। जिन लोगों ने स्टार्टिंग से ही जैसा मैंने बताया वो फॉलो किया है ना, तो ऐसा नहीं है कि पेपर सबका बेकार गया है, बहुत हेल्प हुई है, बहुत अच्छे पेपर गए हैं। आप यकीन नहीं करोगे, आईबीसी का मैंने एक चार्ट बनवाया था, वो 1.5 पेज, 1.5 पेज का ये चार्ट था, जिसमें हमारे क्या है 2 क्वेश्चन, सीधे सीधे 2 क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। और 2 क्वेश्चन आप मार्क्स समझ सकते हो, ठीक है। तो आपको बताने की जरूरत नहीं है, आप अच्छे से पढ़ोगे तो गाइस आपको दिक्कत नहीं होगी। अगर आप 2 या 3 दिन में कवर करने की कोशिश करोगे, पूरे सिलेबस को पेपर वाले दिन पढ़ने की कोशिश करोगे, ऑब्वियसली आपको दिक्कत होगी। भैया ये भी सब्जेक्ट है, इज्जत दो इसको। लॉ के लिए मेन चीज है कि लोग इसको रेस्पेक्ट नहीं करते और ये अब रेस्पेक्ट मांगने लगा है, ठीक है। पेपर अब ईजी नहीं रहेंगे, हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि पेपर ईजी आएंगे, हमें स्टडी मटेरियल अपना कमांड पे लेना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है कि हमें कितने रिविजन्स करने चाहिए, ठीक है। How many revision you have to do, तो इसके लिए आंसर रहेगा आपको एटलीस्ट 2 से 3 रिवीजन करने होंगे, ठीक है। 2 रिवीजन कम से कम और 2 से 3 कर लो तो बेस्ट रहेगा, ठीक है। टोटल मैंने मान के चला है आपको 16 डेज में ये सिलेबस कंप्लीट करना है। और अब मैं बताऊंगी कि 3 रिवीजन हमें 16 डेज में कैसे कैसे कवर करने हैं। फर्स्ट रिवीजन में आप क्या क्या चीजें कवर करोगे, study material and the case laws. Study material में 7 चैप्टर्स हैं तो आपका आराम से 4 डेज में कवर हो जाएगा। ये मैंने मैक्सिमम टाइम बताया है और आप कोशिश करोगे ना तो आप 3 दिन में आराम से खत्म कर सकते हो, क्योंकि मैंने रिवीजन लेक्चर्स डाले हैं 11 टू 12 आवर्स के अंदर सारे लेक्चर्स मैंने कंप्लीट करे हैं, तो ये तो आधा दिन ही हुआ। लेकिन आप क्या है, अगर अच्छे से आप उनको, मैं मान के चल रही हूँ कि मैंने तो ये तो पढ़ा दिया, ठीक है, लेकिन आपको नोटिंग भी करनी है, हाईलाइटिंग करनी है, आपको अपने से भी थोड़ी चीजें पढ़नी है साथ साथ, तो आपको ये 3 दिन से लेके 4 दिन के अंदर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। फिर भी मैंने मैक्सिमम 4 डेज यहाँ पर ले लिया है। एंड केस लॉज के लिए आपके लिए 2 डेज सफिशिएंट रहेंगे, क्योंकि केस लॉज आपको लर्न नहीं करने हैं, आपको जस्ट उनको सुनना है, लेक्चर्स को सुनना है और दिमाग में सेट करने हैं कि केस में एटलीस्ट कहा गया है। और मैं यहाँ पर समरी देखो, अगर एग्जाम टाइम में आप इस चीज को उठा रहे हो तो, तो मैं बोलती हूँ कि समरी लीजिए। अगर आप अभी से देख रहे हो ना, नवंबर 22 में काफी टाइम है, तो आप मेरी मानिए आप केस लॉज को पूरा पूरा पढ़िए, ठीक है। आप वैसे तो मैं यहाँ सारे रिविजन लेक्चर डालूंगी और वो कम टाइम में रहेंगे, तो आप वहां वो लेक्चर सुन के भी कर लोगे। अगर आपको टिल देन अगर आपने स्टार्ट कर दिया है तो आप खुद से भी स्टडी कर सकते हैं। केस लॉज को पढ़िए, क्योंकि जब तक आपको फैक्ट्स नहीं पता होंगे तो कंक्लूजन का क्या करोगे, ठीक है। क्वेश्चन फैक्ट्स पे फ्रेम होकर आते हैं, तो इसीलिए क्या है आपको, आपको स्टडी मटेरियल हो गया 4 डेज में, केस लॉज हो गया आपके 2 डेज में, तो टोटल 6 डेज में आपका फर्स्ट रिवीजन हो गया।
आ जाइएगा सेकंड रिवीजन पे। सेकंड रिवीजन में आपका स्टडी मटेरियल जो है वो मैक्सिमम थ्री डेज में कवर हो जाएगा। मैं यहाँ बार बार स्टडी मटेरियल लूंगी क्योंकि आपका मेन जो है ना हथियार जो है वो वो क्या है, हमारा स्टडी मटेरियल है, ठीक है। तीन दिन के अंदर आपको स्टडी मटेरियल कवर करना है। केस लॉज एक दिन के अंदर बस लेक्चर्स को सुनते जाइए, ठीक है। एक दिन के अंदर ये कवर हो गया, ये टोटल बन गया आपके चार दिन। और यहाँ पर हम, हम केस स्टडी डाइजेस्ट को भी पिक करेंगे। ये डाइजेस्ट क्या है, प्रैक्टिस करने के लिए है। जितने क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा है। कुछ मैं ये नहीं कह रही कि यहाँ से पेपर उठ कर आएंगे, फिर से वही गलती मत करना। पेपर यहाँ से उठकर आता है लेकिन पूरा पेपर उठकर नहीं आता है। हम मान के चल सकते हैं आठ से दस मार्क्स का आ जाएगा, पंद्रह मार्क्स का आ जाएगा, लेकिन इसको ये मत सोचना इसी में ही पूरा टाइम लगा दो, ठीक है। तो केस स्टडी डाइजेस्ट में आपको दो दिन लगाना है। और यहाँ पे गाइस जब आप क्वेश्चन करोगे ना, आप जितनी बार अटकोगे क्वेश्चन में तो साथ साथ आप कोशिश करना स्टडी मटेरियल को रेफर करने के लिए। इससे क्या है, स्टडी मटेरियल में आपको पेज जितना टर्न करोगे कमांड आ जाएगी पूरे स्टडी मटेरियल में कौन सी चीज कहाँ पर है। इंडेक्स को बार बार यूज करोगे तो उन दोनों चीजों पे कमांड आ जाएगी आपको, ठीक है। तो केस स्टडी डाइजेस्ट आपका दो दिन में कवर हो जाएगा, ठीक है। कवर नहीं हो जाएगा, अभी हम आगे भी लेंगे। टोटल हमारे 55 केस स्टडीज हैं, दो दिन के अंदर आप 25 के अराउंड केस स्टडीज कवर करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। तो यह हमारा टोटल सिक्स डेज में ये वाला सेकंड रिवीजन भी हो गया। Now come on the third revision. Third revision में आपको स्टडी मटेरियल कवर करना है दो दिन के अंदर, आराम से होगा क्योंकि आप तीसरी बार रिवाइज कर रहे हो, ठीक है। आप केस स्टडी डाइजेस्ट के लिए आपको यहाँ दो दिन लेने हैं, ठीक है। रिमेनिंग केस स्टडी जो हमारी पच्चीस रह गई है वो आप यहाँ कवर कर लोगे तो हमारा फोर डेज के अंदर हमारा थर्ड रिवीजन भी हो जाएगा। और जब हम इसका टोटल करते हैं तो हमारे सिक्सटीन डेज आते हैं। सोलह दिन के अंदर आप प्यार से पूरा तीन रिवीजन कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप बस रिवीजन लेक्चर्स को रेफर करिए, उससे क्या है हमारा कमांड रहती है। हम एक चैप्टर को पढ़ने खुद से बैठते हैं ना तो क्या होता है हम नहीं कर पाते, हम बार बार उठते हैं, मतलब बोर होते हैं, ठीक है। एक बार क्या है आप आइडिया ले लीजिए। आप, मैं ये नहीं कह रही कि सेल्फ स्टडी नहीं करना चाहिए, ऑब्वियसली करना चाहिए, उसकी बात ही अलग होती है, ठीक है। आप रिवीजन लेक्चर से थोड़ा आइडिया ले लीजिए, देन आपको अगर लगना, आपको लगता है कि मुझे खुद से एक बार पढ़ना है तो आप पढ़िए, ठीक है। लेकिन थोड़ा सा पहले आइडिया इस चैप्टर के बारे में लेना जरूरी हो जाता है, उससे हमें थोड़ा ओवरव्यू बन जाता है कि हम इसमें क्या क्या चीजें पढ़ेंगे। अब आ जाइए guys, material to be followed along with the important tips that can be a game changer. यहाँ पर मैं दो चीज आपको बताऊंगी, ठीक है। दो चीज क्या बताऊंगी आपको, देखो एक तो रहेगा मेरा यहाँ पर कि कौन कौन से मटेरियल आपको फॉलो करना है। मैं एक तो मटेरियल बताऊंगी कि जो आपके पास लास्ट टाइम तक आपको अपने पास रखने हैं मटेरियल, ठीक है। साथ साथ उन मटेरियल को यूज कैसे करना है, बहुत से लोगों को यही नहीं पता इनको यूज कैसे करना है, और उससे रिलेटेड मैं आपको इंपॉर्टेंट टिप्स जो जरूरी है वो सारी चीजें आपको यहाँ पर बताऊंगी, ठीक है। तो दो चीज हम कवर करेंगे इसके अंदर, material to be followed and the important tips जो कि आपके लिए बहुत जरूरी रहेंगी एग्जाम टाइम के लिए, ठीक ठीक है। तो गाइस एक एक करके चीजें देख लेते हैं। ये हमारा प्रेफरेंस वाइज है, मतलब आपको सबसे पहले आपके इस पे कमांड होनी चाहिए, देन इस पर, देन इस पर, देन इस पर एंड देन इस पर, ठीक है। तो ये हमारे मैंने प्रायोरिटी ऑर्डर में लिखे हुए हैं, ठीक है। तो आपको सबसे पहले आपका आता है study material and the index, ठीक है।
आप खाना खाना भूल जाना, नहाना भूल जाना, वो तो हम भूल जाएंगे, उसे तो आप मत बताइए, ठीक है। हाँ, मतलब कुल मिलाकर आप सब कुछ भूल जाना, ये दोनों चीज़ों पर कमांड रखना मत भूलना और ये एग्जाम टाइम में ले जाना मत भूलना। ये सारी चीज़ें आपको एग्जाम में लेके जानी है जो भी मैंने यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। तो आपको स्टडी मटेरियल इंडेक्स पे फुल कमांड रखनी है, ठीक है, ये आपके लिए मस्ट है। आप सबसे पहले बात कर लेते हैं स्टडी मटेरियल के लिए क्या टिप्स रहेंगी, ठीक है। आपको स्टडी मटेरियल जो है ऑन टिप्स होना चाहिए, मतलब आपको जितना हो सके इस पर प्रैक्टिस रखिए। यहाँ पर लर्न करने की अगर आप मुझसे पूछो तो मैं आपको जहाँ बोलती हूँ ना स्टडी मटेरियल में ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो आप उसको कोशिश करिए थोड़ा लर्न करने के लिए, क्योंकि बेशक से हमें फोर आवर्स मिलते हैं, लेकिन वो आप मई 22 के स्टूडेंट से पूछना कि वो भी कम पड़ गए थे, पेपर लेंथ ही आ जाता है तो बहुत कम पड़ जाता है वो भी, ठीक है। तो आप जितनी चीजें माइंड में ऑलरेडी रखोगे तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए कोशिश करो स्टडी मटेरियल को हमको देखना ही नहीं है, ठीक है। तो टिप्स आपके लिए सबसे पहले यही रहेगी कि आपको स्टडी मटेरियल ऑन टिप्स होना चाहिए, ठीक है। वो हो पाएगा जितना आप रिविजन लेक्चर को सुनोगे, ठीक है, उससे अपने आप को आपको कमांड आने लगेगी, ठीक है। तो एक तो ये हो गया, और दूसरी बात आपको हाईलाइटिंग एंड नोटिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी इंपॉर्टेंस वो समझेंगे जिन्होंने मई 22 के एग्जाम दिए हैं, ठीक है। मैंने क्योंकि उनको काफी बार बोला था और उन्होंने मुझे बताया था इस चीज से उनको कितनी हेल्प हुई थी। तो जो अभी फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं या फिर क्या है जिन्होंने नहीं की थी पहले हाईलाइटिंग नोटिंग, ठीक है, तो खुदा ना खास्ता अगर उनको आगे एग्जाम देने की जरूरत पड़ रही है तो आपको ये चीज ध्यान रखनी है। ये सच में गेम चेंजर हो सकती है गाइस, क्योंकि जब आपके हाईलाइटिंग और नोटिंग्स नहीं रहेगी, बुक प्लेन लगेगी, तो वहां पर आपको ढूंढना बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आप कोशिश कीजिए हाईलाइटिंग और नोटिंग साथ के साथ करने की। मैंने रिविजन लेक्चर में जितने भी आपको प्रोवाइड करे सब में हाईलाइटिंग नोटिंग करी और आप देखोगे मैं सिर्फ उन्हीं को ही पढ़ाती हूँ, क्योंकि जितना भी इंपॉर्टेंट पोर्शन है वो सब मैंने हाईलाइटिंग कराया हुआ है। साइड में पेनल्टीज कैसे लिखी हुई है, उसे इजीली कैसे कैच, कैच करोगे, सब कुछ आपको उस रिवीजन लेक्चर में मिल जाएगा, ठीक है। तो आपने अगर नहीं देखे हैं तो आप देख सकते हैं, मैंने सारे चैप्टर्स के प्रोवाइड करे हैं। अगर आप मेरे से पूछो नवंबर 22 के लिए न्यू लेक्चर्स आएंगे, तो गाइस देखो जो स्टडी मटेरियल है वो मई 22 वाला ही है। जो हमारा स्टडी, जो हमारा बीएस पोर्टल पे स्टडी मटेरियल है वो हमारा मई 22 वाला ही है। जब आईसीआई ने कुछ चेंज नहीं किया तो मैं अभी नए लेक्चर में क्या ही आपको न्यू बताऊंगी। तो जो मैंने जितने भी रिवीजन लेक्चर डाले हुए हैं आप उनको रेफर कीजिए सिंपल, क्योंकि आपको वही सारा कुछ वहां देखने को मिलेगा। अगर मुझे कोई चीज लगती है, अमेंडमेंट्स आती है, कुछ चीज उसमें ऐड करानी है तो वो मैं आपको करा दूंगी। और अगर कोई वीडियो में जो स्पेसिफिक जैसे कंपटीशन एक्ट थोड़ी फास्ट रिकॉर्ड हो गई थी, रेरा में कुछ वॉइस इश्यूज आई थिंक बेनामी में बीच में वॉइस इश्यूज है, तो उनको टाइम मिलता है तो मैं उसको न्यू रिकॉर्ड कर दूंगी। बाकी टिल देन आप कोशिश कीजिए कि आपको सब कुछ वहां से कवर हो जाएगा, ठीक है। तो हाईलाइटिंग और नोटिंग आपको करनी है जैसे मैंने आपको रिविजन लेक्चर्स में कराई है, ठीक है। देन इंडेक्स पर आ जाइए। इंडेक्स आपका वेरी डिटेल होना चाहिए, इंडेक्स को जितना हो सके डिटेल कीजिए। ट्वेंटी पेजेस के अराउंड आपका इंडेक्स कम से कम होना चाहिए, ठीक है। मतलब आपको जितना हो सके इंडेक्स डिटेल लेकर जाइए। उसमें तीन चीजें मेन है वहां जो होनी चाहिए, मैं आपको पहले भी कई बार बता चुकी हूँ। नेम, सेक्शन नंबर, नेम का मतलब है हेडिंग जो आपका मेन टॉपिक है, ठीक है, वो हेडिंग होनी चाहिए, सेक्शन नंबर होना चाहिए एंड पेज नंबर, तीन चीज़ें आपकी उस इंडेक्स में होनी चाहिए, ठीक है। तो वो इंडेक्स परफेक्ट होता है, किसी भी टीचर का आप रेफर कर सकते हैं, बस देख लेना ये तीनों चीज़ें उसमें हों, ठीक है। तो इंडेक्स, और मैं कोशिश करूंगी अगर मेरे को टाइम मिलता है तो मैं अपना कोई इंडेक्स लेकर जरूर आऊंगी, ठीक है। तो वेरी डिटेल इंडेक्स जो है डिटेल में होना चाहिए, और इंडेक्स के लिए जो मैंने रेड में जितना भी कुछ लिखा हुआ है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपको दिमाग में रखना है। इंडेक्स में कोशिश करिए कि समरी लिख सको इन इंडेक्स इटसेल्फ, कुछ कुछ छोटी छोटी समरी लिख दीजिए ये, मतलब मेनली आपको क्या है टाइम लिमिट कितने, मतलब थर्टी डेज, तो ब्रैकेट में लिख दीजिए वहाँ थर्टी डेज, ठीक है। अपील पनिशमेंट, ये कोशिश कीजिए अपील का जो मैंने हर छोटा छोटा चार्ट बनवाया ना उसको इंडेक्स में उतार दो, इंडेक्स में साइड में अपील में जो छोटा चार्ट बना दो कि पहले फर्स्ट स्टेज हमें कहाँ पे जाना होता है, अपीलेट ट्रिब्यूनल पे जाना होता है, then high court, then supreme court, days भी लिख दो वहाँ पर, ठीक है। तो वो उस तरीके से वहाँ कर दोगे तो आपको एटलीस्ट अपील के लिए स्टडी मटेरियल नहीं खोलना पड़ेगा, ठीक है। पनिशमेंट वहीं पर लिख दीजिए। तो ये तीन चीज अगर पेपर में आती है तो स्कोरिंग हो जाएगा, आपको सीधा इंडेक्स देखना है, ठीक है। और मैंने उसको आपको इंडेक्स कैसे यूज करना है गाइस, ये मैं पूरा डाल चुकी हूँ वीडियो, ठीक है, आप वो देख लेना। नेक्स्ट देख लेते हैं केस लॉस, ठीक है। केस लॉस आपको करने हैं, सबसे पहले तो ये डाउट्स देख लीजिए कि केस लॉ करने हैं, क्योंकि मुझसे ये भी पूछा गया है कि हमें केस लॉस करने हैं या नहीं करने। ऑब्वियसली करने हैं। हमारे दो केस लॉज आए थे मई 22 में, एक सरफेसी से आया था एंड एक रेरा से, ठीक है। तो केस लॉज क्या है, आपको एटलीस्ट ओवरव्यू ले लेना है सारे केस लॉज का, जो कि आपका रिवीजन लेक्चर से आराम से हो जाएगा, ठीक है। केस लॉज के आप ओवरव्यू ले लीजिए। फिर उसके बाद क्या है आपका केस स्टडी डाइजेस्ट जो है और एमटीपी क्वेश्चन पेपर। तो ये क्या है, ये आपका क्वेश्चन बैंक मान के चलो, अगर आप इसको वन लाइन में बोलो तो एक तरीके से ये क्वेश्चन बैंक है। आप स्टडी कर, आप एक बात बताइए, लॉ पढ़ते हो, Audit पढ़ते हो या कोई भी सब्जेक्ट पढ़ते हो या एफआर पढ़ते हो, क्या आप क्वेश्चन बैंक प्रैक्टिस नहीं करते हो? क्या आप क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करते हो? तो क्यों यहाँ पर क्यों नहीं करना है, यहाँ पर भी करना है। जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा है। स्टडी मटेरियल पे भी कमांड आएगी, जहाँ दिक्कत होगी आप स्टडी मटेरियल को रेफर करोगे तो ऑब्वियसली इस चीज़ से क्या है आपका इंडेक्स और स्टडी मटेरियल भी बार बार रिवाइज होगा। तो आपको ये दोनों तीनों चीज़ें भी प्रैक्टिस करनी है, जितना हो सके करिए। बाकी ये मत समझिए कि अगर ये नहीं हुआ तो हमने सिलेबस कंप्लीट नहीं किया है, ठीक है। मेरी अगर अभी आप इस वीडियो को देख रहे हो तो आपके पास अभी बहुत टाइम है, तो आप इन तीनों चीज़ों में अच्छे से टाइम दे सकते हो, ठीक है। प्रैक्टिस कीजिए, मैंने आपको सिक्सटीन डेज में बता भी दिया कैसे कैसे करना है, ठीक है। Practice as much as you can. अब यहाँ पर मैं एक जो नोट रहेगा इंपॉर्टेंट वो भी बता देती हूँ। Note, it is a practice manual, ठीक है, it is a practice material, don't consider it as a main material, ठीक है। मई 22 में यही हुआ था, काफ़ी लोगों को ये था कि केस स्टडी यहाँ से क्यों नहीं पिक होकर आई, ठीक है, ठीक है। मैं भी समझती हूँ यहाँ पर हमारा कुछ इमेज ऐसी बन चुकी थी कि इसी में से सब कुछ आएगा, लेकिन ये क्या है, इतना हमें भी थोड़ा सा माइंड रखना पड़ेगा कि ये हमारा प्रैक्टिस मटेरियल है, ठीक है, ना कि ये हमारा मेन मटेरियल। मेन मटेरियल जो है वो ये दोनों है, ठीक है, स्टडी मटेरियल और इंडेक्स, ठीक है। तो प्रैक्टिस इस पर अच्छे से रखिए, प्रैक्टिस क्या है इसको कमांड में रखिए, ठीक है। प्रैक्टिस आपको ये करना है, कमांड आपको इस पर लानी है, ठीक है। दो दोनों चीज़ें आपका समझा दिया मैंने डिटेल में कैसे करना है।
नेक्स्ट है हमारा अमेंडमेंट्स, ठीक है। कोई भी अगर अमेंडमेंट्स आई हैं तो उन अमेंडमेंट्स को एक स्पेशल शीट ले जाने की जगह कोशिश कीजिए बुक में ही उसको लिख लीजिए, ठीक है। जितना हो सके आप कंटेंट कम बढ़ाओ उतना अच्छा है। बुक में आपका ये कंटेंट अमेंडमेंट वाला जितना भी पोर्शन है उसको बुक में ही उतार दीजिए, साथ के साथ वहाँ लिखते जाओगे तो ठीक है, आपको रिवाइज करने में भी बार बार वहीं पे मिल जाएगा, ठीक है। अलग से नहीं लगेगा कि अमेंडमेंट करनी है हमको, स्टडी मटेरियल करना है, बस दिमाग में रहेगा स्टडी मटेरियल करना है, सब कुछ उसी में इनकॉर्पोरेटेड है। तो गाइज मैंने यहाँ डिटेल में बता दिया आपको क्या क्या चीज़ें लेकर जानी है। आपको अगर आप सारी चीज़ें नहीं ले जाना चाहते, आपका अपना पर्सनल चॉइस है, तो मैं यहाँ बोलूँगी स्टडी मटेरियल और index इन दोनों पे बिल्कुल कंजूसी मत बरतना, मतलब ज़्यादा दिमाग मत लगाना, ये दोनों पे अच्छे से प्रैक्टिस करनी है और ये दोनों लेकर भी जाने हैं। केस लॉज को क्या है ओवरव्यू ले लीजिए रिवीजन लेक्चर्स के थ्रू, इनको प्रैक्टिस कीजिए, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना अपना अपने आप पे भी कॉन्फिडेंस आता है, ठीक है। एंड then amendments अगर कोई है तो उसको बुक में इटसेल्फ इनकॉर्पोरेट कर लीजिए। इन अ समरी मैंने आपको बता दिया ये। Next one is in what sequence you have to study, ठीक है। मैं आपको अपना तरीके से सीक्वेंस बता देती हूँ, बाकी ये आपकी अपनी पर्सनल चॉइस है। आपको जिस सब्जेक्ट, जो चैप्टर आपको इजी लगता है उसको पहले ख़त्म करते जाओ। इससे क्या है आपको होता चला जाएगा कि मेरे दो कवर हो गए, तीन कवर हो गए, बस अब ये रह गए हैं, ठीक है। फिर बाकी मैं आपको अपना सीक्वेंस बता देती हूँ कि आप कैसे कर सकते हो। देखो बेनामी प्रॉपर्टी और रेरा बहुत छोटे चैप्टर हैं, अगर आप इसमें खूब अच्छे से भी टाइम लगाओ ना, एक से डेढ़ घंटे के अंदर एक एक चैप्टर हो जाएगा, ठीक है। तो आप इन दोनों चैप्टर को सबसे पहले उठाइए, तो इससे क्या है आपको ये होगा कि हमारे दो चैप्टर एटलीस्ट कवर हो गए। Then उसके बाद आप उठा सकते हो सरफेसी एक्ट। देखो जो पहले से पढ़कर आए हैं लॉ में, तो क्या है उनको यहाँ पर कुछ नया खास नहीं मिलेगा, वही सब है, ठीक है। तो सरफेसी एक्ट उठा लीजिए, ये भी छोटा चैप्टर है, एक से डेढ़ घंटे के अंदर। यहाँ जितने भी मैं चैप्टर्स बता रही हूँ ना, सारे चैप्टर्स आपके एक से डेढ़ घंटे के अंदर है। कॉम्पिटिशन एक्ट में जरूर आपको दो घंटे के आसपास लग सकते हैं, ठीक है। बाकी आप इस तरीके से उठाइए, बेनामी कर लीजिए, then रेरा कर लीजिए, ये दोनों चैप्टर एक साथ एक दिन में खत्म करिए सबसे पहले, ठीक है। Then सरफेसी और फॉर्मूला कंप्लीट कर लीजिए। फॉर्मूला के अंदर भी पूरा paper 4 वाला ही उठाया हुआ है, बल्कि यहाँ पे थोड़ा डिटेल में मिल जाएगा, लेकिन मैंने जो इंपॉर्टेंट पोर्शन बताया है, ठीक है, उससे क्या है आपका काफी सिलेबस कवर हो जाएगा इन ईजी वे, ठीक है। तो सरफेसी और फॉर्मूला कंप्लीट कर लीजिए। Then उसके बाद आप कॉम्पिटिशन एक्ट उठा सकते हैं, ठीक है। ये आपके पांच चैप्टर हो गए, क्योंकि मैं यहाँ पर आपको ये दोनों सब्जेक्ट, मेरा कुल मिला के कहने का मतलब है आप इनमें कोई भी सीक्वेंस ले सकते हैं, और ये दोनों चैप्टर्स जो है ना कोशिश कीजिए इन्हें बाद के लिए रखिए, ठीक है। रीजन बिहाइंड इज कि ये थोड़े बड़े चैप्टर हैं, आप इनको देखकर ही अपना मोरल डाउन कर लोगे। आपको जब ये होगा ना, मैंने ये पांच चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं सेवन चैप्टर्स में से, तो आपको ये लगेगा कि बस दो चैप्टर है वो भी हम देख लेंगे। तो इनमें क्या है, मैं आपको सजेस्ट करूंगी आईबीसी और फेमा में, मेनली फेमा में, ठीक है, जो मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताए हैं ना, आप उन्हें अच्छे से कर लीजिए, ठीक है। ज़्यादा के चक्कर में मत पड़िए, ज़्यादा के चक्कर में क्यों नहीं पड़िए, क्योंकि जो इंपॉर्टेंट है वहाँ से आपको देखने को मिल जाएगा। आपका लक अच्छा हुआ तो ऑब्वियसली आपको सारा ही कुछ वहाँ से देखने को मिल जाएगा। अगर आप पूरा कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आपको करना चाहिए, आपके पास टाइम है, आप करिए, बिल्कुल करिए। लेकिन क्या होता है, कुछ लोग क्या है चैप्टर को लास्ट में छोड़ ही देते हैं इस वजह से कि हमें ये समझ नहीं आ रहा, तो अब ज़्यादा गहराई में जाते हैं तो आपके साथ ये प्रॉब्लम होती है। जो मैंने इंपॉर्टेंट बताया उनको काफ़ी अच्छे से भी समझाया है, ठीक है। तो रिवीजन लेक्चर में आप बस जो रिवीजन लेक्चर मैंने प्रोवाइड करे हैं वो अच्छे से सुन लीजिए, आपके ये दोनों चैप्टर्स जो है अच्छे से कवर हो जाएंगे, ठीक है। तो at least cover important topics Which I have already mention in the video. ठीक है, मैंने बताया हुआ है वीडियो में कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, वो कम से कम आप वो कवर कर लीजिए। ठीक है, तो गाइज ये सीक्वेंस जो है आपका आप, आपके अकॉर्डिंग हो सकता है। ठीक है, यहाँ पांच में आप कैसे भी कर लीजिए ना, लेकिन ये जो दो चैप्टर है उन्हें लास्ट के लिए ही रखना। ठीक है, इससे क्या है आपको कॉन्फिडेंस बना रहेगा। ठीक guys, next is how to use index. Index आपको कैसे यूज करना है, तो मैंने already provide you a video on it, please do check. आपको क्या है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगी, और, और भी कोई अगर 1.5 डेज Strategy या फिर जो भी मुझको रिलेटेड वीडियो लगेगी मैं सब आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। ठीक है, index आप कोई वीडियो रेफर करो मत करो, मैं आपको नहीं बोल रही, लेकिन index की वीडियो जरूर रेफर कर लेना। index जैसे मैंने यहाँ बताया ना, अगर आप वैसा प्रिपेयर कर लेते हो ना, देखना आपको exam में कितना हेल्प होता है। ठीक है, आप वहाँ पे नीचे कमेंट सेक्शन में भी देख सकते हो, काफी लोगों को हेल्प हुई है। मुझे नहीं पता उन्होंने 1.5 डेज वाले Strategy वीडियो में कमेंट्स किए थे या फिर index वाले पे। ठीक है, लेकिन बाकी index को लेके मुझे काफी पॉजिटिव, अ, कमेंट्स मिले हैं, तो आपको मैं यहाँ जरूर कहूंगी कि ये जरूर वीडियो रेफर कर लेना। बाकी आपकी मर्जी है, आपको और वीडियोस देखनी है या नहीं देखनी, वंस अगेन ये जरूर रेफर कर लेना। ठीक है, पेपर पैटर्न देख लेते हैं। काफी लोगों को पेपर पैटर्न का भी आइडिया नहीं है, तो मैं एक बार बता देती हूँ। पेपर पैटर्न कुछ इस तरीके से रहेगा Economic law का। टोटल 5 केस स्टडीज आएंगी आपकी, जिसमें से आपको अटेम्प्ट करनी होगी एनी फोर, एनी फोर अटेम्प्ट करनी रहेगी, जिसमें से 25 मार्क्स की ईच की एक केस स्टडी रहेगी। ठीक, अब बात करते हैं कि एक केस स्टडी में आपको कितना टाइम देना चाहिए। वैसे तो सिंपल मैथ बनता है कि 4 केस स्टडी 4 घंटे में करनी है, तो आपको 1 केस स्टडी 1 आवर में कंप्लीट करनी है। लेकिन फिर भी मैं आपको बोलूंगी कि आप कोशिश करना ईच केस स्टडी को सॉल्व करने के लिए 45 टू 50 मिनट्स में, क्योंकि कोई केस स्टडी काफी लेंथी भी हो सकती है, तो वहां आपके पास प्रॉपर टाइम होना चाहिए लास्ट में उसे सॉल्व करने के लिए। तो कोशिश करो आपको 50 मिनट्स के ऑन एन एवरेज एक केस स्टडी कंप्लीट कर देनी है। ठीक, ये चीज आपको जरूर याद रखनी है कि कभी भी केस स्टडी आपको स्टार्टिंग ऑफ द क्वेश्चन से रीड नहीं करनी है। Never start reading from the starting of the question. आपको स्टार्ट करना है from the question which you have to answer. मतलब नीचे जो क्वेश्चन ये होते हैं ना, जिसका आपको आंसर देना है, आपको पहले वो क्वेश्चन रीड करने हैं। आपको क्वेश्चन से आइडिया लग जाएगा कि बेसिकली किस एक्ट से ये पूरी केस स्टडी पूछी गई है। और जब आपको क्वेश्चन से आइडिया लग जाएगा ना कि किस किस एक्ट से उठाई है ये केस स्टडी, तो आपको जब स्टार्टिंग से केस स्टडी रीड करोगे तो क्वेश्चन को ध्यान में रखते हुए आप केस स्टडी रीड कर पाओगे। और इस तरीके से जब आप क्वेश्चन क्वेश्चन रीड करोगे ना, आपको फर्स्ट 15 मिनट में ही आप डिसाइड कर लोगे कि आपको कौन सी केस स्टडीज आपको लीव करनी है। मतलब आपको पता चल जाएगा कि कौन से, कौन कौन से एक्ट से उठाई है और आपका जो एक्ट वीक है तो आप उस केस स्टडी को उस हिसाब से छोड़ सकोगे। ठीक, क्योंकि अगर आप स्टार्टिंग से इस केस स्टडी को रीड करना स्टार्ट करोगे तो उस केस में आप फर्स्ट 15 मिनट्स में फाइंड नहीं कर पाओगे कि आपको कौन सी केस स्टडीज लीव करनी है, क्योंकि फर्स्ट 15 मिनट्स में जब आप सारी केस स्टडीज रीड ही नहीं कर पाओगे तो केस स्टडी छोड़नी कौन सी है ये डिसाइड करना तो बहुत दूर की बात है। देखेंगे जो ईच केस स्टडीज जो रहती है वो हमेशा मिक्स ऑफ 2-3 एक्ट होती है। कभी मत सोचना एक चैप्टर से एक केस स्टडीज बनाकर पूछ लेंगे, ऐसा नहीं है। वो कॉम्बिनेशन देते हैं, मिनिमम तो उसमें 2 कॉम्बिनेशन रहता है, 2 एक्ट का कॉम्बिनेशन रहता है, 2 से तीन से 3 एक्ट को मिलाकर एक केस स्टडी बनाकर वो आपसे पूछते हैं। तो ईच केस स्टडी रहती है उसमें एमसीक्यू पार्ट जो रहता है वो 10 मार्क्स का रहता है, जबकि डिस्क्रिप्टिव पार्ट जो रहता है वो रिमेनिंग 15 मार्क्स का रहता है। टोटल 25 मार्क्स की एक केस स्टडीज रहती है आपकी। तो ये क्वेरीज भी काफी आती है, whether we should write in combine of 3-4 acts provision in a single answer. क्या हमें मिक्स करके एक ही क्वेश्चन के आंसर में 3-4 एक्ट्स के प्रोविजन लिखने हैं?
तो इसका सिंपल आंसर है नो। वाई नो? क्योंकि ईच क्वेश्चन जो होता है उसका has specific answer, write the provisions related to that act only. देखो अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछा है, रेरा का क्वेश्चन पूछा है, तो उसमें रेरा के प्रोविजंस ही लिखने हैं, क्योंकि केस स्टडी जो होती है वो कॉम्बिनेशन में आती है दो तीन एक्ट के, ना कि क्वेश्चन। क्वेश्चन जो है वो सिंपल एक एक्ट से रिलेटेड पूछा जाएगा। आपको जो केस स्टडी आएगी ना, पूरी पूरी केस स्टडी जो भी लिखी आएगी उसमें दो तीन एक्ट का कॉम्बिनेशन में आएगी वो केस स्टडी। और जो नीचे आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन या फिर डिस्क्रिप्टिव पार्ट जो पूछा जाएगा वो क्या है, वो सिंपल एक एक्ट से रिलेटेड रहेगा, उसका आपको उसी एक्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन डालनी है, ठीक है। तो ये डाउट आपका क्लियर हुआ। इस डाउट को रिजॉल्व करने के लिए मैं आपको कहूंगी प्रैक्टिस करो केस स्टडी डाइजेस्ट ना हो सके आप केस स्टडी डाइजेस्ट सॉल्व कीजिए, then you will feel confident in writing the exam. Guys अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तो अल्टीमेटली आपको exam में भी प्रॉब्लम आएगी, because you have to continuously write in exam during the 4 hours, ठीक है। ऐसा नहीं है कि 4 घंटे बहुत रहेंगे, आपको बस धड़ाधड़ लिखे चले जाना है इन 4 घंटे। तो इसके लिए जो की है वो यही है कि आपके एक तो index प्रॉपर डिटेल्ड होना चाहिए। जैसे मान के चलो पनिशमेंट से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आया तो आप सिंपल index में देखोगे पनिशमेंट किस पेज नंबर पे है, तो स्टडी मटेरियल में जस्ट जंप कर दोगे उस पेज पर और वहां से सीधा वो प्रोविजंस आप लिख दोगे। इसके लिए एक डिटेल्ड index होना चाहिए और साथ साथ आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए केस स्टडी डाइजेस्ट। मैं आपको बार बार बोल रही हूँ केस स्टडी डाइजेस्ट काफी इंपॉर्टेंट है, तो वो प्रैक्टिस आपको करना है। तो ये चीज और याद रखोगे, all parts of a question to be done together. जैसे मान के चलो क्वेश्चन नंबर 1 है, उसका ए पार्ट बी पार्ट आपने यहाँ लिख दिया और सी पार्ट जो है वो क्वेश्चन नंबर 2 के बाद आप लिख रहे हो, तो ऐसा नहीं करना है। इससे एक तो एग्जामिनर ही इरिटेट होता है, तो वो आपको मार्क्स ही क्या देगा। आप कोशिश करोगे कि सारे पार्ट्स जो है स्पेसिफिक क्वेश्चन के वो एक साथ लिखने हैं। आप क्वेश्चन को ऐसे कर सकते हो, क्वेश्चन नंबर 1 अभी कर दिया, फिर 4 कर दिया, देन 2 करा है, ठीक है, उसमें कोई इशू नहीं है, लेकिन पार्ट्स जो है क्वेश्चन के, स्पेसिफिक क्वेश्चन के सारे पार्ट्स आपको एक साथ ही करने हैं। और नेक्स्ट है आपको try to write 1 2 paper before the exam. Ultimately आपके कॉन्फिडेंस को बूस्ट करेगा। एक दो पेपर आप लिखकर जरूर देखें, ऐसा नहीं है ये इलेक्टिव है तो आप डायरेक्ट पेपर में ही लिखोगे, इसको भी सारे पेपर्स की तरह एक दो पेपर आप पहले exam से पहले आपको लिखकर देखने हैं। ये बात करते हैं most important thing, how can you save your time during the exam. Exam के टाइम हर कोई चाहता है कि टाइम को कैसे सेव कर सके, तो मैं आपको बता देती हूँ, अगर आपके एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस है तो पहली बात तो मैं आपको बता दूं सारे एमसीक्यू क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करके आने हैं, क्योंकि जो एमसीक्यू क्वेश्चन होते हैं ना वो इजी एंड स्कोरिंग होते हैं। आपको जब सब, जब आप केस स्टडी डाइजेस्ट भी सॉल्व करोगे ना, आप देखोगे एमसीक्यू पार्ट जो है वो बहुत ईजी पूछा जाता है, exam में भी ईजी आते हैं एमसीक्यू, तो आपको कोशिश करनी है सारे ही आपको सॉल्व करने हैं एमसीक्यू, वो आप छोड़ोगे नहीं। तो अब बात कर लेते हैं एमसीक्यू पार्ट में हम कैसे टाइम को सेव कर सकते हैं। आपको टिक करना है on all question paper first, पहले पेपर पे टिक कर लो, जो जो आंसर है सारे क्वेश्चंस के वो पेपर पर ही टिक कर लो, फिर बाद में बुकलेट में फिल करना। ऐसा, ऐसा मत करना पहले आपने देख लिया क्वेश्चन नंबर 1 का बी पार्ट है तो बुकलेट में बी पर मार्किंग कर कर आ रहे हो, ऐसा नहीं करना है। क्वेश्चन पेपर में नेक्स्ट रीड करा फिर उसका आंसर साथ के साथ बुकलेट में मार्किंग कर कर आ रहे हो, ऐसा मत करना। आप पहले क्वेश्चन पेपर में सबके टिक लगा लो, फिर बुकलेट को फिल करना ईजी भी रहता है, ठीक है। आप एमसीक्यू में टाइम सेव कर सकते हो। नेक्स्ट देख लेते हैं डिस्क्रिप्टिव पार्ट में कैसे टाइम को सेव किया जा सकता है। आपको फर्स्ट 15 मिनट जो हमारा रीडिंग टाइम होता है बेसिकली, उसमें क्या करना है, If you are able to recall from where this provision is pick up, write the page number there. ठीक है, आपको क्या है, अगर आप फर्स्ट 15 मिनट में क्वेश्चन को रीड करते टाइम आपको पता चल रहा है कि हाँ ये फॉर्मूला के उस सेक्शन से रिलेटेड है, तो आपको सिंपल स्टडी मटेरियल में जाकर देखना है कि ये पेज नंबर कौन सा है और क्वेश्चन पेपर में वहाँ साइड में लिख देना है। तो आप जब क्वेश्चन पेपर सॉल्व करोगे तो आप देखना जो आपने रीडिंग टाइम यूटिलाइज करा है यहाँ पर, तो वो आपका कितना हेल्पफुल रहेगा आगे। नेक्स्ट देखेंगे प्रेजेंटेशन कैसे करनी है, क्योंकि अल्टीमेटली थ्योरी सब्जेक्ट में आपकी प्रेजेंटेशन मैटर करती है। तो प्रेजेंटेशन कैसे करनी है, तो आपको बेसिकली इस तरीके से हेड बनाने हैं। तो फर्स्ट जो हेड रहेगा वो रहेगा आपका इशू इन्वॉल्व। इसमें क्या है, बेसिकली क्वेश्चंस लिखना होता है कि आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, तो ये आप इशू इन्वॉल्व लिखोगे राइट फ्रॉम द क्वेश्चन, क्वेश्चन में से लिख दोगे क्या क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट है हमारा लीगल प्रोविजन। लीगल प्रोविजन के अंदर आप सारा फ्रॉम स्टडी मटेरियल से लिखोगे, जो भी इस क्वेश्चन से रिलेटेड प्रोविजन है वो स्टडी मटेरियल से लिख दोगे। लेकिन अगर आपको लर्न है, मैंने आपको बोला था 3 से 4 चैप्टर जो आपने लॉ में कॉमन पढ़े हैं उनको लर्न करने की कोशिश करना, या फिर जो मैंने इंपॉर्टेंट पार्ट्स आपको बताए हैं रिवीजन कराते टाइम वो आप लर्न करने की कोशिश करो, जिससे आपको हर चीज के लिए स्टडी मटेरियल रेफर ना करना पड़े। तो अगर आपको कोई सेल्फ प्रोविजन लर्न है तो वो आप लीगल प्रोविजन के अंदर लिखोगे। लीगल प्रोविजन काफी डिटेल्ड होता है, तो इसमें क्या है आपको पैराग्राफ बना बनाकर लिखने हैं। पैराग्राफ में हर एक पैराग्राफ में 3 से 4 लाइन का एक पैराग्राफ आप बनाओगे, ठीक है। फिर इसके बाद आप लिखोगे केस, इस, अगर इससे रिलेटेड कोई केस है तो आपको प्रॉपर केस का नाम लिखना है वहां पर। फिर देन हम लिखेंगे कंक्लूजन। कंक्लूजन क्या है, जो केस स्टडी आपसे पूछी गई है, जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है उसका कंक्लूजन क्या है, वो आपको कंक्लूजन पार्ट में लिखना होगा। इसके लिए मैं आपको एक टिप देना चाहूंगी कंक्लूजन के लिए। अगर आप किसी चीज के लिए कंक्लूड करने में श्योर नहीं हो, मतलब आपको नहीं पता ये टेनेबल है, वैलिड है, नॉट वैलिड है, तो उसमें अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो आप कंक्लूजन पार्ट को यहाँ से हटा देना। आप सिंपल यही 3 हेड बनाएंगे और कंक्लूजन को इसी में इनकॉर्पोरेट कर देंगे, स्पेसिफिक हेड नहीं देंगे कंक्लूजन का, क्योंकि अगर स्पेसिफिक हेड होगा तो एग्जामिनर का पूरा ध्यान जाएगा वहां पर, और जब आप श्योर ही नहीं हो तो क्यों ध्यान दिलाना उस चीज पर, ठीक है। मैंने आपको ऊपर भी बता दिया कि सारे पार्ट्स जो है वो एक साथ करने हैं, तो ये आप याद रखोगे। फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि आपको अंडरलाइन करने हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट। ये Economic Law क्या आपको हर एक थ्योरी सब्जेक्ट में याद रखना है। देखो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में क्या होता है, वहाँ एग्जामिनर को कॉपी चेक करने में दिक्कत नहीं होती, क्योंकि फिगर होते हैं और ऊपर से वो क्या है नीचे आंसर होता है, बेसिकली फोकस उस पर होता है, तो एग्जामिनर को वहाँ कोई दिक्कत नहीं होती। और थ्योरी सब्जेक्ट में क्या है, वो थ्योरी होती है, एक तो वो मोनोटोनस होती है, पूरी लगातार थ्योरी लिखी रहे तो, और एग्जामिनर के पास इतना टाइम भी नहीं होता वो पूरा कुछ पढ़ सके। तो आपको क्या है एग्जामिनर को सारी चीजें अंडरलाइनिंग करके देनी पड़ेगी। एग्जामिनर को आप चिल्ला चिल्ला कर बताओगे कि हाँ मुझे सारी चीजें आती है, प्रॉपर अंडरलाइनिंग करके दोगे, क्योंकि एग्जामिनर को आप जितना अंडरलाइन करके दोगे उसका ईजी रहेगा कॉपी चेक करने में, और वो कुछ तो आप खुश, ठीक, क्योंकि अल्टीमेट वही पास करेगा आप। तो गाइज आई होप आपको ये वीडियो समझ आई होगी क्या पेपर पैटर्न होता है, आपको किस तरीके से आंसर्स प्रेजेंट करने चाहिए, क्या इन कंबाइन में लिखने चाहिए, 3-4 एक्ट के प्रोविजन या सेपरेट लिखे जाने चाहिए। कुछ मैंने एग्जाम से रिलेटेड भी टिप्स दिए आपको, ये भी बताया कि कैसे आप ड्यूरिंग एग्जाम में टाइम सेव कर सकते हो। प्रेजेंटेशन तो मैंने आपको बताई है जो कि इंपॉर्टेंट भी है। आई होप आपको काफी क्वेश्चंस के आंसर मिले हुए होंगे। तो गाइज अगर आप Economic Law ऑप्ट कर रहे हैं तो बिंदास होकर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। आप मेरे सारे रिविजन लेक्चर के थ्रू आप अपना कंटेंट स्टार्ट कीजिए। काफी लोगों ने वहां से रिविजन लेक्चर लिए हैं और मुझे काफी पॉजिटिव कॉम्प्लीमेंट में मिल रहे हैं। यहाँ कुछ चीजें आपको कॉमन भी लगेंगी जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। तो गाइस जो चीज जरूरी है वो मैं इस वीडियो में भी कवर करी है, ठीक है।
तो आपको मैं एक चीज़ बताना चाहूँगी, मैंने यहाँ पर जितने डाउट्स हो सकते थे वो सब रिजॉल्व करने की कोशिश करी थी। मेरे पास जितने भी डाउट्स आए थे वो मैंने एक जगह लिख लिए थे और उन सब टॉपिक्स को यहाँ कवर किया था, ठीक है। बाकी आपको अगर और कोई भी एनी अदर डाउट्स आपके पास कोई हैं तो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। गाइस यहाँ पर मैं एक चीज़ और बोलना चाहूँगी, Telegram लिंक जो है वो अब जो मैं लेक्चर्स डाल रही हूँ ना, दो तीन जो भी डाली है वीडियोस, ठीक है, उसमें जो Telegram लिंक है आप वो रेफर कीजिए। मैंने दूसरा ग्रुप बना दिया है, ठीक है, जो हमारा Telegram ग्रुप है वो पहले वाला डिस्कशन ग्रुप बन गया है मेनली, क्योंकि वहाँ पे क्या है आ, और भी सब्जेक्ट्स के वीडियो, क्योंकि वहाँ पर क्या है और भी सब्जेक्ट्स का कंटेंट लोग आपस में शेयर करते रहते हैं। तो कुछ लोग के मेरे पास मैसेजेस आ रहे थे कि उन्हें दिक्कत होती है, उन्हें कंटेंट फाइंड करने में दिक्कत होती है। तो मैंने क्या है एक सेपरेट ग्रुप बना दिया है, वहाँ पे क्या है सिर्फ और सिर्फ जो मैं जितना भी रिवीजन लेक्चर्स प्रोवाइड कर रही हूँ, जितना भी कुछ जो भी मटेरियल मैं प्रोवाइड कर रही हूँ, हाईलाइटेड पोर्शन वगैरह, वो सब आपको वहाँ पर मिल जाएगा। अगर आपने वो ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो इस वीडियो की लिंक में भी मैं उस Telegram ग्रुप की लिंक शेयर कर दूंगी, आप जस्ट उस पर क्लिक करके ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। वहाँ पर मैं देख रही हूँ जो मेरा पहला ग्रुप था उसमें अराउंड टू थाउजेंड पीपल्स थे, जबकि जो मैंने अभी न्यू ग्रुप बनाया उसमें सिर्फ फिफ्टी पीपल्स है, फिफ्टी और सिक्सटी पीपल्स, ठीक है, आ गया। तो आपने अगर ज्वाइन नहीं किया वहाँ ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर सारा चीज़ मैं अपडेट करती रहती हूँ, ठीक है, तो आपको वहाँ पर ईजिली मिल जाएगा सब कुछ। और गाइज आप लास्ट तक मेरे साथ जुड़ कर आए तो ऑब्वियसली आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी। तो अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सोचना क्या है, फटाफट से लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, सो that जो भी मैं कुछ वीडियो डालूँ वो आप तक पहुंच जाए, ठीक है। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then stay connected, thank you.